तो भैया का टुकुर टुकुर देख रहे हो, चैनल तो सब्सक्राइब करते नहीं। तो भैया सबसे पहले चैनल जो है सब्सक्राइब करो, उसी के बाद video देखो। साथ ही साथ बेल का आइकन भी दबा दो। बेल का आइकन दबाने से फायदा ये होगा कि जैसे ही मैं कोई video डालूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी।
वेल, तो दोस्तों आज के इस video में बात करेंगे rbi के तीन महीने के moratorium के बारे में। तो दोस्तों 27 मार्च को जब ये डिक्लेयर हुआ तब ऐसे में कई लोगों के मन में सवाल आए कि क्या भाई उन्हें क्रेडिट कार्ड का बिल चुकाना पड़ेगा या नहीं, होम लोन की ईएमआई देनी पड़ेगी या नहीं, कार लोन की ईएमआई देनी पड़ेगी या नहीं। तो दोस्तों आज मैं आपको इन्हीं सब सवालों के जवाब दूंगा, साथ ही साथ आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो दोस्तों moratorium का मतलब होता है रोक लगाना। rbi ने जिस हिसाब से 90 डेज मतलब कि मार्च 1 से लेके 31 मई तक के लिए जो moratorium पीरियड लगाया है, इसके हिसाब से आपको किसी भी तरह की ईएमआई पे नहीं करनी है, फिर चाहे वो ईएमआई कुछ भी हो, कार की हो, होम लोन की हो, या फिर अगर बात करते हैं क्रेडिट कार्ड के बिल से रिलेटेड। ठीक है, अब क्रेडिट कार्ड का बिल अगर आप नहीं पे करते हैं इस moratorium पीरियड में तो भाई 90 डेज तक आपका जो है नाम डिफ़ॉल्ट लिस्ट में ऐड नहीं किया जाएगा, आप वाइट लिस्ट में ही रहेंगे। ठीक है, अब ये जो तीन महीने की ईएमआई है, आप ये ऐसा भी सोच सकते हैं कि आपको ये भूल जाना है कि आपकी कोई ईएमआई है, जिस हिसाब से moratorium का मतलब होता है। और ये जो साइकिल है वो शुरू होगी तीन महीने के बाद में। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ जो क्लियर करने वाली ये है कि यहाँ पर rbi ने ये एडवाइस दी है बैंक्स को। अब बैंक पे डिपेंड करता है कि वो आपको moratorium के फैसिलिटी कैसे देता है। ठीक है, स्पेशली यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ प्राइवेट बैंक्स की। यहाँ पर प्राइवेट बैंक्स जैसे कि एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, आईडीबीआई हो गया, आपको इन बैंक से क्लियर करना होगा कि वो moratorium की फैसिलिटी कैसे दे रहे हैं, उनके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं। यहाँ पर दोस्तों अभी कस्टमर केयर पे बात करनी पॉसिबल नहीं होगी, तो आप सिंपली उन्हें मेल पर ये चीज़ पूछ सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने एचडीएफसी को मेल किया था और वहाँ पर ये चीज़ रिप्लाई आया है कि भाई 27 मार्च को जो है ये चीज़ डिक्लेयर हुई है और अभी इस पर डिसीजन लिया जाना बाकी है बैंक्स की तरफ से। तो भाई वो इस वीक में मुझे इन्फॉर्म करेंगे कि वो moratorium की फैसिलिटी मुझे किस तरह से दे रहे हैं, क्या-क्या उनके टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। तो भाई जिस भी बैंक में आपका ईएमआई चल रहा हो आप उनसे एक बार क्लियर कर लें और उसके बाद में ही किसी भी तरह के नतीजे पर पहुंचे। दोस्तों यहाँ पर एक और चीज़, अगर आप ईएमआई पे कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप तो ऐसे में बैंक्स को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप पे करना चाहते हैं तो पे कर सकते हैं।
कईयों ने तो दोस्तों पे भी कर दिया होगा, जैसे कि फर्स्ट मार्च से लेकर इकतीस मार्च की साइकिल तक जो भी बिल्स आते हैं वो कई लोगों ने पे कर दिया है, बट जो लोग पे नहीं कर सकते हैं उन्हें अपने बैंक से एक बार क्लियर कर लेना है थ्रू द मेल एंड उसके बाद ही कोई डिसीजन लेना है। तो दोस्तों ये था video. अगर आपके कोई भी सवाल हैं इस मॉरेटोरियम चीज़ को लेके तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल के वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए एंड हाँ इसे अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। मैं इसी तरह से इंपॉर्टेंट वीडियोस लाता रहूंगा। Thanks for watching guys, bye bye.